नमस्कार वेलकम अभिनांदन आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आईए जानते हैं 3 दिसंबर 2024 दिन मंगलवार आज का राशीफल शुरुवात करते हैं आज के पंचांग से विक्रम समवत 2021 हिंदू पंचांग के अनुसार मास मार्ग शेश है पक्ष शुकल पक्ष है और रितू हेमन्त रितू है आज द्वितियाते थी तो पहर एक बचकर नौ मिनिट तक रहेगी इसके बाद तृतियाते थी लग जाएगी आज मूल नक्षत्र शाम 4 बचकर 42 मिनिट तक रहेगा इसके बाद पूर्वा शाड़ा नक्षत्र लग जाएगा आज बनने वाला योग शू योग शाम 3 बचकर 8 मिनिट तक रहेगा इसके बाद गंड योग लग जाएगा आज चंद्रमा धनु राशी में गोचर करेंगे समसूर्य व्रिशिक राशी में गोचर करेंगे आज सूर्य दे सुबच 6 बचकर 58 मिनिट पर होगा आज चंद्र दे सुबच 8 बचकर 55 मिनिट पर होगा आज अब जीट महुलत सुभा 11 बच कर 50 मिनिट से 12 बच कर 32 मिनिट तक रहेगा आज राहो काल 2 बच कर 45 मिनिट से शुरू होकर 4 बच कर 6 मिनिट तक रहेगा अब जानते हैं 3 दिसंबर 2014 का राशी फल पहली राशी मेश राशी प्रियमेश राशी के जातक एस्ट्रो योगी जोतिशियों ने आज आज आपको एक अच्छा समय दिया है ये आराम करने और अब रिलाक्स करने का समय है दिन के लिए आपकी प्राथमिक्ता मनुरंजन है अपने परिवार और दोस्तों के साथ आप आनंद कर सकते हैं एक सुखद दिन रहेगा ये आपके लिए लव लाइफ में आज आप अपने साथी के साथ बैटकर दोनों के सम्मंद के शिरुवाती दौर को याद करेंगे एक दूसरे के प्रती आकरशत हो प्रेम की वो पहली शिरुवात आज याद करेंगे करेर की बाद की जाये तो आपकी संप्रेशन कला आकरशत व्यक्तित्व आपको आज काम करने में बहुत मदद करेंगा आपको आज बहुत महनत करनी होगी अपने लक्ष को प्राप्ट करने के लिए अपने साथियों की सकरात्मत प्रतिक्रिया के कारण आप और भी जोश से काम कर पाएंगे आप पर आर्थिक दबाव चाहे जैसा हो आप अपनी शमता से उन दबावों को जेल जाएंगे बस आप अपना लक्ष निरधारित कीजिए उसके लिए ठोस योजना बनाएए उस योजना पर काम कीजिए आज का दिन चुनोती पूर्ण हो सकता है लेकिन चिंता की बात नहीं है आपको अपने रुची भरे कारियों में ध्यान लगाना है आज के दिन भाके को आकर्षित करने के लिए मरून रंग पहने सुबह 10 से 11 का समय रहेगा लखी लखी नमबर रहेगा नमबर 4 धन्यवाद अब जानते हैं व्रिशब राशी का आज का राशी फल तो प्रिय व्रिशब राशी के जातक चंद्रमा की मौझूदगी धनूराशी में है जो ये बताता है कि आज आप मेंसे कुछ लोगों का मिजाज अच्छा रहेगा आस्ट्रयोगी जोतिशी बताते हैं कि आज आज आपका दिन बहतरीन होने वाला है आज आज आपका मन संतुष्ट रहेगा क्योंकि हो सकता है आपने जैसी योजना बना रखी हो अब चीजें वैसी ही काम करना शुरू कर दें जो लोग आपके इर्द गिर्द हैं वो भी आपसे खुश रहेंगे आज के दिन का फायदा उठाएं और प्रयास करें कि आप अपने सारे कारियों में सफल रहें लव लाइफ में आज आप ऐसे व्यक्ति से मिलेंगे जो की आपके ही जैसा है उसका नेचर उसका काम आप ही की तरह है आप अपने परिवार के लोगों को इस व्यक्ति से मिलवा सकते हैं करियर की बात की जाए तो आज के दिन पॉजिटिव सोच के साथ अपना काम करेंगे तो सब कुछ अच्छा होगा आपकी योगिताओं के अनुसार आपको कुछ इक पदवृद्धी भी मिल सकती है आपकी खुश मिजाज और जोकिम उठाने की शमता के बदॉलत आपको व्यवजाई के शेत्र में फायदा होगा अगर आप परियतन के शेत्र में जुड़े हुए हैं तो आज का दिन लाब वाला है हेल्थ की बात की जाए तो आज के दिन आपको अपना मूड अच्छा बनाए रखना होगा आपको सरदर्द जैसे परिशानी हो सकती है लेकिन आज के दिन थोड़ा आराम करेंगे तो ठीक हो जाएगा दस बज़े से लेके साड़े बारा का समय रहेगा लखी, बैंगनी रंग लखी कलर रहेगा, लखी नमबर रहेगा नमबर पाँच, शुक्रिया अब बात करते हैं मिथुन राशी की, प्रिय मिथुन राशी आज का दिन आप में से कुछ लोगों के लिए काफी अच्छा रहने वाला है रुमैंस के शेत्र में आज आगे बढ़ पाएंगे अगर शादी फिक्स नहीं हुई है तो वो भी हो जाएगी आस्ट्रो योगी जो तिश्यों का कहना है कि अव विवाहित भी आज अपना प्रेम या प्रियजन से मिलने की उमीद रख सकते हैं और जो पहले से ही रिष्टे में हैं वो उसकी सरहाना कर सकते हैं बात करते हैं आपकी romantic life की आज के दिन misunderstandings को दूर करने की कोशिश करिये एक दूसरे के ओपर विश्ववास रखने की कोशिश करिये relationship अच्छा होगा करियर की बात की जाए तो अपनी प्रबंधन कला से आपको अपने लक्षयों को प्राप्त करने की पूरी कोशिश करनी चाहिए आज के दिन आपको अपने लक्षयों को प्राप्त करने में बहुत मेहनत करनी होगी लेकिन आपके प्रयास सफल होंगे आज के दिन आपको प्रमोशन मिल सकता है, नए अवसर भी मिल सकते हैं आप अपनी तक्नीकी योगिता के दम पर लंबे समय से लटकी किसी समस्या से नजाग पालेंगे आर्थिक लाब भी होगा, आज का दिन आपकी तनक्वा में बढ़ोतरी भी करवा सकता है महनती लोगों को उनकी महनत का मीठा फल मिलेगा, आज के दिन आप अपनी सक्सेस पा सकते हैं हेल्थ की बात की जाए तो अपने हेल्थ के मामले में आपको ब्लड प्रेशर से सम्मंदित समस्या हो सकती है इसले जादा गुसा ना करें, दुपहर तीन से चार का समय रहेगा लखी, आपके लिए सबसे भागिशाली कलर आज रहेगा पीला, लखी नंबर आपके लिए रहेगा नंबर पाच, धन्यवाद अब बात करते हैं करकराशी की तो प्रिय करकराशी के जातक धनूराशी में चंद्रमा का गोचर आपको बेचैन कर सकता है, आपको अपने काम पर ध्यान केंद्रित करने में कठिनाई होगी आप खुद को प्रेरित रखने के तरीके खोजे, आपके जिम्मेदारियों का ध्यान रखा जाएगा, आपके और आपके साथियों के बीच कुछ पहस हो सकती है, अपनी कूटने तिक कोशल और चतुराई से काम करें, आज अपने प्रेमी के साथ आप यादगार पल सभी परिशानियों को पीछे छोड़ कर साथ घूमने का कोई प्लान बनाए, करियर की बात की जाए तो आज के दिन आपकी परसनालिटी बहुत सारा लाब आपको कमा कर दे सकती है, आर्थिक शेत्र में भी फायदा होगा, कड़ी महनत की बड़ी जरूरत है, सकरात्मक सोच से बल मिलेगा आपको, बात करते हैं हेल्थ की, आज के दिन बाहर का खाना बिलकुल अवाइट करें और जितना हो सके योग में अपना समय बिताएं, वो आपके रिए बहुत अच्छा होगा, नीला रंग रहेगा लखी कलर, सुबह 10 से 11 का समय रहेगा लखी, लखी नंबर रहेगा नंबर 4, धन्यवाद, बात करते हैं सिंघ राशी की, प्रिय सिंघ राशी, आज के दिन पिछले कुछ दिनों से जो आप जटो जहत में थे, जो आपका बिजी शिट्यूल था, अब आप थोड़ा सा आराम करने के लिए समय निकाल सकते हैं, अगर आपको लगता है कि आपका मूड खराब है तो अपने प्रियेजनों के साथ कुछ समय बिताएं, आपको धहरे रखना चाहिए और शांती से हर एक स्थिती को संभालना चाहिए, लव लाइफ में आपको आज सफलता मिलेगी, बाधाएं दूर होंगी, करियर की बात की जाए, तो आज के दिन नए अवसर आपको मिल सकते हैं, नए opportunities मिल सकती हैं, कनी पर अगर interview दिया हुआ था, तो आज आपको phone call आ सकता है, छोटी मोटी परिशानियों से हार ना माने, हिम्मत से आगे बढ़ते रहें, व्यवसाइक मोर्चे पर आज आपको अपनी योगिता साबित करने के लिए सही नीती बना कर चलने की आपकी शमता और योगिता की बदौलत ही, आप अपने लक्षे को पालेंगे और इस तरह आपके सामने आर्थिक लाब के भी अवसर आएंगे, अंचाहा तनाव कम करें, वरना आपके स्वास्त पर असर पढ़ सकता है, जादा तनाव से आप बिमार हो हो सकते हैं, जिसका असर अलपवती या लंबे समय में देखा जा सकता है, योग और ध्यान से आपको आराम मिलेगा, हर आरंग रहेगा लखी कलर, आपके लिए लखी समय रहेगा शाम 6-8, लखी नंबर आपके लिए रहेगा नंबर 2, धन्यवाद. बात करते हैं कन्या राशी की तो प्रिय कन्या राशी के जातक, आज के दिन आप आशावादी महसूस करेंगे, लंबित योजनाओ पर अमल करेंगे, आपके अधूरे काम आज पूरे होंगे, आप विलंब के लिए बहुत कम सहन करेंगे, आज के दिन अपने प्रेम अंद में आप कुछ नई चीजें देख सकते हैं, कुछ इंप्रूव्मेंट देख सकते हैं, कहीं घूमने का प्लान बना सकते हैं, अगर कोई प्रॉब्लम चल रही है तो अपना दृश्टिकोंड बदलना जरूरी है, करेयर की बात की जाये तो आपकी मेहनत की बदौलत आ हेल्थ के मामले में आज के दिन आपको अपनी तवचा का खास ध्यान रखना है, अगर आपकी तवचा बहुत ड्राइ है तो आज के दिन आपको अपनी तवचा का ध्यान रखना है और हो सके तो आपको अपनी स्किन केर के लिए एक रूटीन सेट करना चाहिए, हरे रंग म क्यों खास है आज का दिन प्रियतुला राशी आपका आत्मों विश्वास आज बढ़ सकता है आपको अपने विचारों को बहतर तरीके से प्रस्तुत करने की जरूरत है आप अपने जीवन से संतुष्ट होंगे अपने आसपास के लोगों के लिए आप कुछ अच्छा कर सकत करियर की बात की जाए तो आज के दिन आपको लड़ाई जगड़े से बचके रहना चाहिए ओफिस में बिल्कुल भी लड़ाई जगड़ों में इन्वॉल्फ ना हूँ समस्याओं से निपटने की आपकी जो शम्ता है उसके बल पर आप आर्थिक मुश्किलों से भी पार पालेंगे अपना प्रदर्शन और कमाई की शम्ता को बढ़ाने के लिए सभी ज़रूरी बातों का ध्यान रखें हेल्थ की बात की जाए तो आज के दिन आपको कुछ घबराहट महसूस हो सकती हैं और बेचैनी हो सकती है आप खो आज के दिन आराम करना चाहिए और फिजूल की बातों में ध्यान नहीं लगाना चाहिए ये वक्त गुजरते ही आप पहले की तरह स्थिर महसूस करेंगे आज के दिन wine red color रहेगा लगी color शाम 25 से 6 का समय लगी रहेगा लगी number रहेगा number 7 धन्यमात बात करते हैं व्रिष्षिक राशी की प्रिय व्रिष्षिक राशी के जातक आज के दिन घर या कारस्थल में काम कर पाएंगे आप आज सभी महत्व पूर्ण कारियों को पूरा कर सकते हैं आपको अपने कारियों पर ध्यान के इंडरित करना चाहिए नौकरी और परिवार में संतुलन बनाने का प्रयास करें लव लाइफ में अपने साथी से अचनिया की प्राप्ती होगी जो लंबे समय से संबंध में वे इस बात पर गर्व करेंगे जो संबंध में नहीं हैं वे नए साथी से बहुत जल्दी मिल सकते हैं इस समय आपको अपने सपनों को समझ कर उन्हें पूरा करने के लिए बहुत महनत करनी चाहिए अगर इसके लिए आपको यात्रा भी करनी पड़े तो भी पीछे ना हटे आर्थिक मामलों में आपको अच्छे नतीजे देखने को मिलेंगे आज कुछ अच्छे इंवेस्मेंट्स आप कर सकते हैं पूरी आप जाज परताल करने के बाद ही कोई भी इंवेस्मेंट करें हेल्थ की बाद की जाए तो तनाव को दूर रखने की कोशिश करें तनाव से ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है इसलिए चिंताओं को पीछे छोड़ कर अपनी हेल्थ पर ध्यान दें तो पहर दो से शाम चार का समय रहेगा लखी लाल रंग लखी कलर रहेगा लखी नमबर रहेगा नमबर छे धन्यवाद अगली राशी है धनुराशी तो प्रिय धनुराशी के जाट तक आज पैसा खर्च करने के बजाए पैसा कमाने की सोचे आप अपने रहने की जगा को बहतर बना सकते हैं अपने महमानों के लिए अधिक आराम दायक बना सकते हैं आप थोड़ा तरो ताजा और अच्छा महसूस करेंगे आज आप फैसला करेंगे कि लव लाइफ में आपको करना क्या है आपको लव लाइफ में आगे बढ़ना है या अपने कदम पीछे हटाने है इस बात पर सोत समझकर फैसला लें करियर की बात की जाए तो आज के दिन आपकी क्रियेटिविटी की वज़े से आपकी काम की सरहाना होगी आज के दिन आप अपने करियर को उचाईयों पर ले जा सकते हैं आर्थिक स्थिती के मामले में अपने द्रर संकल्प और हिम्मत के दम पर आप अपनी आमदनी को बढ़ाने में सफल होंगे जरूरी है कि इस वक्त आप अपने काम पर ध्यान लगाए रखें अपने अनुभव और रचनात्मक उर्जा के सहारे आप अपना आर्थिक लक्षे पालेंगे हैल्थ की बात की जाए तो आज के दिन आपको जादा पानी से दूर रहना चाहिए नदी तालाब ऐसी जगाओं से आज आप दूरी बनाके रखें तो आपके लिए अच्छा है दुर्खटना अवॉइट करें अस्ट्रो योगी जोतेशियों के नुसार दुपहर दो से चार का समय रहेगा लखी लखी कलर आपके लिए रहेगा सफेद लखी नंबर रहेगा नंबर छे धन्यवाद बात करते हैं मकर राशी की तो प्रिया मकर राशी के चातर चंद्रमा के धनून पर होने के प्रभाव से भले ही आप जादतर दिनों में अपने दोस्तों परिवार के साथ रहना पसंद करते हैं लेकिन आज को समय एक आंत में बिताना चाहते हैं जितना आप अपने दोस्तों परिवार को संजोते हैं आप इस बात की जानकारी रखनी चाहिए आपको कि आप अपने निरने खुद ही ले और आप खुद के साथ भी थोड़ा समय बिताएं, चीजों को सोचें, समझें और उसके बाद अपनी जिन्दगी में इंपोर्टन्ट आपको प्यार का इजहार करके हैरान करड़ेगा, आज कोई नया गिफ्ट आपको मिल सकता है अपने पार्टनर से, बात करते है कर्यर की आज आप आत्मनिरक्षन की स्थिति में रहेंगे, आप सोचेंगे कि आप कितनी दूर आ चुके हैं, कितनी दूर और जाना है और रास की दख्लन दाजी को अवॉइट करें हेल्थ की बात की जाये तो आज आप सरदर्द और मांसिक उर्जा से ग्रस्त रहेंगे इसलिए सामधानी बढ़ते इन बिमारियों का कारण बढ़ता तनाव है तनाव को दूर रखने की कोशिश करें अच्छा भाग कि पाने के लिए सफ करते हैं कुमराशी की तो प्रिय कुमराशी के जातक आज आज आप में से कुछ लोग मांसिक और शाररेक रूप से उर्जावान महसूस कर सकते हैं धनुराशी में चंद्रमा के गोचर के कारण आपकी सभी योजनाय पूरी होंगी आपको घर पर और काम करने में मदद मिले करियर की बात की जाए तो आपकी जिग्यासु प्रवरती के कारण आपको अपने प्रयासों के परिणाम तुरंध ही मिल सकेंगे अगर आप काम को नए तरीके से करना चाहते हैं तो आपको रचनात्मक होना होगा अच्छी और आराम देयर जिंदगी की आपकी चाहत आपको वो उर्जा देगी कि आप पल-पल बदलते समय के साथ कदम से कदम मिला कर चल सकें किसी भी तरह की आर्थिक चुनौती से निपटने के लिए आप में योगिता है आज के दिन आर्थिक लक्षे आप हासल कर पाएंगे अपना आर्थिक लक्षे हासल करने के लिए मेहनत करें योजना बनाएं और उस पर अमल करें हेल्थ की बात की चाहे तो आज के दिन आपका शाररिक स्वास्त ठीक रहेगा मानसिक स्वास्त में भी सुधार आएगा चे का धन्यवाद और अब आती है बारी मीन राशी की तो प्रियमीन राशी के जाब तक आज आप मौजमस्ती के मूड में रहेंगे कुछ भी सीरिस करने का मन आपका नहीं रहेगा किसी यातरा की प्लानिंग हो सकती है कहीं घूमने फिरने का प्लान बन सकता है आस्ट्रो योगी जोतिशियों के अनुसार आपको पल में जीना चाहिए जो प्रेजन्ट है उसमें जीना चाहिए और पास्ट और फ्यूचर की इतनी जादा चिंता नहीं करने चाहिए रोमैंस के लिए ये समय अच्छा है अपने प्रेमी के साथ बहर जाकर समय बिताएं आपके परिवार के लोग जो पहले इस समन्ध के खिलाफ थे वो भी अब हक्त में हो जाएंगे करियर की बात की जाए तो आज नए अफसर आपको मिलेंगे लेकिन ओफस में लड़ाई जबरे से बच कर रहें आज के दिन किसी भी पॉलिटिक्स में अपना ध्यान ना लगाएं आर्थिक सिती के मामले में आज आपको काफी फायदा हो सकता है अगर आप जमीन जायदाद में निवेश करना चाहते हैं ये दिन बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए हेल्थ की बात की जाये तो आज के दिन हेल्थ आपकी अच्छी रहेगी आप अपना समय इंजॉय कर सकते हैं थोड़ा योग और ध्यान में समय बिताएं लखी कलर आपके लिए रहेगा वाइन रेट कलर लखी नमबर आपके लिए रहेगा नमबर तीन लखी समय आपके लिए रहेगा दो से छे का समय धन्यवाद ये राशिफल चंद्रमागरे और नक्षत्र के गढ़ना पर आधारित हैं और अब आस्ट्रोयोगी के सभी दर्शकों के लिए खास ओफर आप सभी आस्ट्रोयोगी पर अपना पहला आस्ट्रोलोजी कंसल्टेशन बिलकुल मुफ्त ले सकते हैं वो भी पूरी प्राइवसी के साथ तो आज ही राउनलोड करें आस्ट्रोयोगी आप लिंक डिस्क्रिप्छिन बॉक्स में दिया गया है साथ ही चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले अब आप आस्ट्रोयोगी के लाइड शेशन पर भी फ्री कंसल्टेशन ले सकते हैं तो अभी राउनलोड करें आस्ट्रो योगी आप या लॉग इन करें आस्ट्रो योगी.com पर कल फिर मिलेंगे तब तक के लिए नमस्कार